अगर हम इसकी seat की बात करें तो adjustable seat आप अपने तरीके से इसको adjust कर सकते हैं आगे पीछे करके तो अपने driving के साथ से अगर हम बात करें इसके redditor की तो इसमें आपको बड़ा सारा redditor मिलता है जो की आगे से प्रयाप्त मात्रा में हवा जाती है और engine जो है better coolant system के साथ में आग आपको जबरदस्ट मिलने वाला थ्री लिंकेज के साथ में आपको मिल जाता है और इसकी जो sensing यह वह भी आपको जबरदस्ट इसमें जो गेर है वह आपको आठ फारवर्ड और दो reverse गेर मिल जाते हैं जो की fully constant में इस गेर आते हैं और center shift गेर आते हैं आपको देख सकते हैं 12 वोल्ट की आपको इसमें charging connectivity पोर्ट आपको मिल जाता है और यहीं पे आपको कैरी कर सकते हैं आपका जो mobile है उसको आप यहां पे कैरी आपको 6 साल की warranty और 6000 घंटे का आपको इसमें warranty अगर हम इसके ground clearance की बात करें तो इसका जो ground clearance एक्टर का वो काफी धरातल से उंचा है दो पावर है होस पावर और इसमें 399 cc का इस टैक्टर में इंजन आता है और यह जो टैक्टर है काफी पावर्पूल है महिंद्रा का और काफी जबरदस्त है इसमें MRS पे टायर दिए हैं आगे और पीछे के जो टायर है इसमें काफी पावर्पूल टैक्टर है 1450 kg इसमें hydraulic lifting capacity है टैक्टर की और यह 2000 इंजन डेटेड आर्पिम पर वर्क करता है बयारी सेच्पी में किसानों के लिए जो टैक्टर कंपनी ने निकाला है यह काफी शांदा टैक्टर है और किसानों को काफी पसंद आता है कम तेल खाता है ज्यादा माइलेज देता है तो हम बात करेंग ठीच में वाइक को देख सकते हैं बहुत को कहीं आपको इसमें डिजल फिल्टर मिलता है जो की सिंगल है और हम बात करेंसके리कर की तो इस बात करें इसके self starter motor की तो इसमें 12V, 1.5kW की self starter motor मिल जाती है वहीं अगर हम बात करें इसके redditor की तो इसमें आपको बड़ा सारा redditor मिलता है जो की आगे से प्रयाप्त मात्रा में हवा जाती है और engine जो है better coolant system के साथ में work करता है आगे के अगर हम axle की बात करें तो आपको heavy duty axle मिलता है मुडवा जिससे की radiance कटाई है वह जबरदस्त हो जाती है इस टेक्टर की शांदा टेक्टर है यह अगर हम इसके ground clearance की बात करें तो इसका ground clearance टेक्टर का वह काफी धरातल से उचा है इसमें आप देख सकते हैं नीचे की तरफ इसमें company ने weight दिया है जिससे की front lifting न मिलने वाला इसमें लगा हुआ नहीं है जो की almost 75-80 kg का आपको इसमें आगे का bumper मिल जाता है तो front lifting बिल्कुल भी नहीं होती है इस टेक्टर में बात करते हैं इसके pump की तो यदि हम इसके pump की बात करें तो इसमें आपको single pump मिलता है जो की hydraulic का pump है और hydraulic का pump इसमें जो है उसका जो filter है वो आपको बड़ा सारा filter यहाँ पे मिल जाता है जिससे की filtration है वो जबर्दस हो जाती है और यह 32 लिटर प्रती मिनट के इसाफ से oil supply करता है जिससे इसके hydraulic के वो smooth तरीके से work करती है अगर हम इसके engine oil filter की बात करते हैं तो आपको engine oil filter यहाँ पे place किया हुआ है नीचे क आपको मिलती है अमरोन की जो कि trusted company अमरोन उसकी बैटरी आपको इसमें मिल जाती है उसके बाद में हम बात करते हैं इसके cleaner की तो इसका जो cleaner है वह आपको three stage weight ear cleaner आपको मिल जाता है अल्टिनेटर की बात करें तो इसका जो अल्टिनेटर है वो 12 वोल्ट और 75 एंपेर का आप क्वालटिनेटर मिलता है यहीं इस treaker की अगर हम coolant की बात करें तो coolant box आपको एक लिटर का मिलता है और यह watercooled engine आता है इस टेक्टर के अंदर जोकि बनकित्न होता है इसके पंङदू के अगर अम बात करें तो इसकी जो अब कर को premium quality की पंङदिया आता है बाकी यह जो टेक्टर है काफी शांदार है 42 HP में जो किसानों को काफी पसंद आता है यह जो टेक्टर है काफी पसंद करते हैं किसान 42 HP में कम तेल खाता है ज्यादा माइलेज देता है यह जो टेक्टर है तो यह जो टेक्टर है भूमी पुत्र के नाम से यह टेक्टर आता है और ये महिंद्रा का 475 DIY MS XV Plus Tector है जिसका आप राइट साइड में बेजिंग देख रहे हैं काली पट्टी में और वाइट कॉंबिनेशन है आगे का जो इसका लुक है वो आपको सामने का डेडिकेटट लुक आपको मिल जाता है जो की महिंद्रा का इसमें बीच में लोबो और बाहर की तरफ दो हेलोजन हेड लाइट है इसमें और इसमें आपको जो आप देख रहे हैं इसमें आपको लेफ्ट साइड भी आपको महिंद्रा 475 DIY XB Plus की इसमें आपको बैजिंग मिल जाती है और भोमी पुत्र की भी आपको इसमें बैजिंग मिल जाती है अगर हम इसके क्लच की बात करें तो इसका जो क्लच है वो आपको डुएल क्लच आपको मिलता है जो की काफी स्मूथ तरीके से वर्क करता है उसके बाद में फुटिश्टे पर जो इसका है चेचिस में ही इन बिल्ड किया हुआ है अगर हम इसके पाइदान की बात करें तो इसमें जो पाइदान है वो नीचे की तरफ प्लेस किये हुए है और इसमें होल दिये हुए है छोटे छोटे जिसे पटलिंग करते समय आपका पैर फिस लेना उसका पूरा खयाल रखा है पीटियो का लीवर आपको आप देख सकते हैं इसमें आपको लेफ साइड में ही आपको पीटियो का लीवर मिल जाता है और इसमें हाई और लोका लीवर आपको यहाँ पे मिल जाता है सेंटर में ही और इसमें जो गेर हैं वो आपको 8 forward और 2 reverse gear मिल जाते हैं जो कि fully consent में इस gear आते हैं और center shift gear आपको मिलने वाले हैं अगर हम बात करें इसके कुछ और feature की तो इसमें आपको देख सकते हैं 12 volt की आपको इसमें charging connectivity port आपको मिल जाता है और यहीं पर आपको carry कर सकते हैं आपको mobile है उसको आप यहाँ पर carry कर सकते हैं तो यह बहुत अच्छा feature है उसके बाद में हम बात करते हैं इसके अन्य feature की तो आप बने रहेए वीडियो में चलिए बात करते हैं उप्र инструмент cluster की तो इसमें आप देख रहे हैं इसका यहाँ पर दिखाएगा temperature क्या है वह आपको यहाँ पर दिखाएगा लिए इसका आपको Radiance का tie और sound आपको दिखाते हैं इस अपर का कि इसका sound किस तरीके का है इस factor का तो आप स्टार्ट करते है टेक्टर को तो आप देख सकते हैं और आर्पेम कितना चड़ेगा वो भी हम आपको दिखाते हैं इस टेक्टर का, कमपनी क्लेम कटिये 25 का देखते हैं कितना चड़ता है आपको, तो इसका 22 तक आर्पेम चड़ा है, आपने देखा है किसान भाईयो, तो यह जो टेक्कर है, काफी शानदार है, 400 पीचेतर, तो हम कर देते हैं इसको OFF, टेक्कर को, तो अगर हम इसकी Tanky की बात करें तो इसकी जो डीजल टेंक की है, वो आपको सहिताली स्टेटर की डीजल टेंक की आपको मिल जाती है, जो ब्रेक हैं, इसमें Multi Disk Oil Images, ब्रेक आपको मिलते हैं, इस टेक्टर में और साइड में ही आप देख सकते हैं इसमें आपको DC और PC लीवर की सेटिंग करने का ओप्सन मिलता है जो कि आप अपने तरीके से इसको एड़्जस्ट कर सकते हैं DC और PC लीवर को तो यह काफी शांदा टेक्टर है 475 जो की 42 हवी में है फिर आप देख सकते हैं इसमें जो रेस पेडल है वो आपको नीचे मिल जाता है और इसमें रेस लीवर है वो आपको इस टेरिंग के पास में आपको मिल जाता है तो शांदा टेक्टर आपको मिलता है और दोनों तरफ आपको इसमें पैसंजर ग्रीव हैंडल मिलते हैं राइट साइड में भी और लेफ साइड में भी तो यह जो टेक्टर है महींद्रा का 475 शांदा टेक्टर कंपनी ने लॉंच किया है रिसेंटली 2023 में MS में ये लॉंच हुआ है ये टेक्टर काफी सारे चेंजेज के साथ में ये टेक्टर लॉंच हुआ है और आप देख सकते हैं बैजिंग दी हुई है भूमी पुत्र की हम बात करेंगे इसके टायर साइज की तो आगे के जो टायर गुडियर के आपको मिल जाते हैं और ये आपको 616 के मिल जाते हैं पीछे के जो टायर है वो आपको MRF के मिलते हैं और ये जो टायर है आपको 13,628 के टायर आपको मिलते हैं आप देख सकते हैं पीछे के जो टायर हैं पीछे की तरफ चलते हैं चली हम पीछे की तरफ ही चलते हैं और बात करते हैं इसके और फीचर की तो इसमें जो आपको आपको एक्सल पीछे करें इसके hydraulic depth and draft control बार की तो इसमें आपको जो hydraulic depth and draft control बार है वह आपको जबरदस्त मिलने वाला three linkage के साथ में आपको मिल जाता है और इसकी जो sensing ये वो भी आपको जबरदस्त मिल जाती है महिंद्रा की अगर हम इसकी hydraulic lifting capacity की बात करें इस टेक्टर की तो इसमें आपको 1450 kg की hydraulic lifting capacity आपको मिल रही है इस टेक्टर के अंदर toolbox की वहीं अगर हम बात करें तो इसमें आपको लोहे का toolbox मिलता है जो की काफी लंबे समय तक चलने वाला है अगर हम इसकी seat की बात करें है मिडी में ही और हम अगर break की बात करें handbreak की तो इसमें आपको फंडर में यानि की आपके जो मरगाट है उसी में आपको hand break मिल जाता है इसकी अगर हम बात करें और पीटियों की तो इसमें आपको सेटी स्पाइंट आट की maximum PTO power मिलए यह जो कि 540 चकर प्रडूइस करती है और 540 चकर आपको इस ट्रेक्टर में मिलते हैं पीछे की तरफ अगर हम बात करें तो इसमें आपको हैलोजेन हेडलाइट मिलती है बैक में ही और यह रात में विजिबल्टी को दिखाती है पीछे की तरफ आपको पार्किंग और ब्रेक इंडिगेटर आपको मिल जाते हैं दोनों तरफ फंडर में तो पीछे का लुक मैं आपको इस ट्रेक्टर का दिखा देता हूँ पीछे का जो लुक है वो शांदार लुक के साथ में आपको मिलने वाला है किसान दोस्तों तो यह जो ट्रेक्टर है काफी शांदार आपको मि प्रुटा है